हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है surface area and volume of a cone. आज मैं आपको कोन के Surface Area कैसे निकालते हैं और Volume के लिए हम क्या फॉर्मूला यूज़ करते हैं उसके बारे में बताऊंगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक और share ज़रूर करें। आपका ये सपोर्ट मुझे आपके लिए नई नई वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Surface Area और Volume के बारे में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कोन क्या होता है। कोन को हम शंकु भी बोलते हैं और इसकी जो शेप है वो इस तरह से होती है। इसका जो ये बेस है वो सर्कुलर होता है और इसमें हमारे पास एक स्लांट हाइट होती है। ये होती है हमारी स्लांट हाइट, जिसे हम एल से डिनोट करते हैं। यहाँ पे हमारा अगर ये सर्कुलर है तो यहाँ पे रेडियस होगा इसका, और इस, इस सेंटर से इस टॉप की जो हाइट होगी वो होगी हमारी एच, उसे हम एच से डिनोट करेंगे। और यहाँ पे एक 90 डिग्री का एंगल भी बनाएगा। तो ये जो हमारे पास ट्रायंगल आ गई जिसमें एच परपेंडिकुलर है, आर हमारा बेस है और एल हमारी स्लांट हाइट है यानी हाइपोटेन्यूज है। तो यहाँ से हमें एक रिलेशन मिलता है इन तीनों में कि एल का जो स्क्वायर है वो इक्वल होगा H square plus R square के। अब हम इसका Surface Area की बात करते हैं। तो जो इसका बेस है वो सर्कुलर है, तो जो सर्कल का Surface Area है यानी सरफेस सर्कल का जो एरिया है वो होता है हमारे पास two sorry pi R square, pi R square होता है। यानी जो इसका बेस का एरिया हुआ वो हो गया हमारा पाई आर स्क्वायर। अब हमें इसका जो ये कर्व्ड एरिया है ये निकालना है। तो कर्व्ड एरिया कैसे निकालेंगे? देखिए जब हम इसको ओपन करते हैं, जब हम इस कोन को ओपन करते हैं तो हमें कुछ इस तरह की शेप मिलती है। जब हम इसको ओपन करेंगे, जैसे अगर हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे तो ये हमारे पास कोन है, और जब हम इसको ओपन करते हैं तो हमें इसका curved surface area मिलेगा। तो ये जो curved surface area है इसका हमें ये फाइंड करना है। तो जो अगर हम इसको देखें तो ये जो हमारी है, ये जो हाइट है, ये जो हमारी हाइट है स्लांट हाइट ये एल है, ये भी एल है। तो अगर हम इसको सेंटर लेके और इस एल को रेडियस लेके यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ करें तो बेसिकली ये जो कोन का पोर्शन है ये उस बड़े सर्कल का सेक्टर होगा। जैसे अगर हम इसको सेंटर लेके इसको रेडियस लेके यहाँ पे एक ऐसे सर्कल ड्रॉ करते हैं तो ये उसका सेक्टर होगा। जैसे अगर हम ये हमारी स्लांट हाइट है या हमें यहाँ पे गिवन जैसे ये ओपन करके इस तरह की फिगर आई, तो ये हमारी स्लांट हाइट है। तो जब हम इसको, इसको सेंटर लेके और इसको रेडियस लेके यहाँ पे ऐसे सर्कल ड्रॉ करेंगे इस तरह से, तो जब हम इसको देखते हैं तो ये एक सेक्टर का, इस सर्कल का सेक्टर है, ये जो पोर्शन है जिसमें रेडियस है जो वो एल है। तो बेसिकली अगर हमें इसका कर्व्ड एरिया निकालना है तो हमें सर्कल के सेक्टर का एरिया निकालना है। तो अगर ये जो एंगल है ये थीटा है, तो हमें पता है कि सेक्टर का एरिया क्या होता है, एरिया ऑफ सेक्टर होता है हमारा theta by 360 degree pi R square, ये होगा। अब ये जो यहाँ से लेके ये जो हमारी आर्क है, अगर हमें ये निकालनी है तो लेंथ ऑफ आर्क क्या होगी, इसी सर्कल में theta by 360 degree into 2 pi L. अब यहाँ पे जो आर है वो हमारा एल है, तो हम इसकी जगह एल लिखेंगे, तो इसको हम एल स्क्वायर लिख देंगे। ये हमारी आर्क की लेंथ होगी। लेकिन जो हमारा रे-, उसका कोन का जो बेस है वो सर्कल था, जैसे जो हमारा कोन का बेस है वो इस तरह से सर्कल था, तो ये जो सर्कल है हमारा, ये जो सर्कल है हमारा बेस है जो इसका, इसको अगर हम पूरे को देखें तो ये एक जो हमारा सेंटर, ये सर्कल है इसकी परिधि है, यानी जो ये आर्क है ये इसकी परिधि है। तो ये आर्क लेंथ किसके इक्वल होगी, 2 पाई आर। जब हमने सर्कल को ओपन कर दिया तो ये पोर्शन है जो ये 2 पाई आर होगा, क्योंकि ये बेसिकली सर्कल की परिधि ही है। तो ये होगी हमारी 2 पाई आर। अब यहाँ से आर्क लेंथ हमें ये, ये भी मिल गई और ये भी मिल गई, और ये दोनों एक ही सर्कल का, सर्कल की आर-, आर्क लेंथ है, तो ये दोनों इक्वल होंगी। तो यहाँ से और यहाँ से हम लिख सकते हैं कि three theta by three sixty degree into two pi L is equal to two pi R. अब इधर भी 2 पाई है, इधर भी 2 पाई है, तो 2 पाई से 2 पाई कैंसिल हो जाएगा और आर की वैल्यू हमें मिलेगी theta by three sixty degree into L. ये हमारी आर की वैल्यू होगी। अब देखिए यहाँ पे जो एरिया है सेक्टर का जो हमें निकालना है, यानी जो इस कोन का कर्व Surface Area वो हमें निकालना है, वो हमें यहाँ से मिलेगा। अब हम क्या करते हैं, इसको, इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, theta by three sixty degree into pi into L into L. अब ये जो हमारा थीटा बाय थ्री सिक्सटी डिग्री है और जो ये एल है, इन दोनों की जगह हम आर भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास पाई एल और इस थ्री थीटा बाय थ्री सिक्सटी और एल की जगह हम यहाँ से आर लिख सकते हैं। तो हमें मिल गया पाई एल आर। ये हो गया हमारा curved surface Area। अब टोटल Surface Area क्या होगा, टोटल Surface Area, जो बेस का एरिया था यानी जो सर्कल, सर्कुलर पार्ट का एरिया था वो प्लस curved surface area यानी पाई एल आर। तो अगर हम इसे कॉमन ले पाई आर को तो हमें मिलेगा पाई आर आर प्लस एल। तो ये हमारा कोन का Surface Area होगा। तो हमें सिर्फ यहाँ से ये समझना है कि जो हमारी ये स्लांट हाइट है, जब हम आप अपने कोन को ओपन करते हैं तो जो ये हमारी स्लांट हाइट है वो इस तरह से ओपन वाला जो पोर्शन आएगा वो इस तरह से आएगा। जब हम स्लांट हाइट को रेडियस मान के कोई सर्कल ड्रॉ करेंगे तो ये जो पार्ट है ये उसका सेक्टर होगा, तो हम सेक्टर का एरिया फाइंड कर लेंगे। और नेक्स्ट है जो हमारी, ये हमारी आर्क की लेंथ है, और ये आर्क की जो लेंथ है हमारी वो इसी का, इसी सर्कल की परिधि भी है, तो उनको कंपेयर करके हम यहाँ से अपनी इक्वेशन बनाएंगे और इसमें वैल्यू पुट करके यहाँ से हम इसका एरिया फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट आती है बात volume की, यानी जो कोन है उसका volume क्या होता है। अगर हम बात करें कोन के volume के बारे में, volume of cone, तो उसमें हमारा सिंपल सा फॉर्मूला है कि one by three pi R square H. देखिए जब हमने सिलेंडर के volume के बारे में बात की तो जो हमारा सिलेंडर था वो इस शेप में था, तो इसका जो फॉर्मूला है वो, वो है area of base into height. Same cube में होता है और सेम क्यूबॉइड में होता है। जितनी भी हमारी सॉलिड शेप है, जब हमने उनके volume की बात की तो उसमें हमारा जो फॉर्मूला था वो यही था कि area of base into height. लेकिन जब हम कोन की बात करते हैं, कोन में हमारे पास क्या है, अब इसका बेस तो सर्कुलर है, तो जो बेस का एरिया वो है पाई आर स्क्वायर इंटू हाइट, लेकिन इसमें वन बाई थ्री और आ जाता है। इसका रीज़न ये है कि देखिए जब हमने सिलेंडर की बात करी तो इसका जो बेस है और उसका जो टॉप है वो दोनों सेम होते हैं, ये भी सर्कुलर है ये भी सर्कुलर है। लेकिन जब हम कोन की बात करते हैं तो बेस तो सर्कुलर है, लेकिन जो इसका टॉप है वो एक पॉइंट पे जाके एंड हो जाता है, वो बेस के अकॉर्डिंग मतलब जैसा बेस है सेम वैसा नहीं है। एक नेक्स्ट बात ये है कि जब हम इसके volume को और इसके volume को कंपेयर करते हैं तो हम देखते हैं कि जो इसका volume है सिलेंडर का वो तो हमारा पाई आर स्क्वायर एच, और जो कोन का volume है वो तो हमारा one by three pi R square H. तो जब हम इसको प्रैक्टिकली देखते हैं तो ये जो हमारा सिलेंडर होता है वो कोन के volume से कोन में ट्रिपल होता है। यानी अगर सेम बेस का और सेम हाइट का सिलेंडर और कोन है हमारे पास, यानी अगर जो ये हमारा सर्कुलर बेस है इसका जो रेडियस है और जो ये हमारा सिलेंडर का बेस है या रेडियस है ये इक्वल है, और ये जो हाइट है और इसकी जो हाइट है वो सेम हो, तो इसका जो volume होगा वो कोन के volume से थ्री टाइम होगा। तो इसीलिए जब हम कोन के volume की बात करते हैं तो उसके लिए हम फॉर्मूला यूज करते हैं one by three pi r square h. और इसको हम प्रूव भी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें इंटीग्रेशन की हेल्प लेनी पड़ेगी, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की हेल्प लेनी पड़ेगी। लेकिन टेंथ तक का जो हमारा सिलेबस होता है उसमें हम इंटीग्रेशन नहीं करते, तो इसलिए उसको डिटेल में जाने से डिटेल में नहीं जाते, सिंपल इसका फॉर्मूला याद करते हैं कि one by three pi r square h. और अगर हम प्रैक्टिकली देखें तो इन दोनों को जब हम रिलेट करते हैं तो सेम हाइट और सेम बेस के जो सिलेंडर और कोन होते हैं, ये तो इस, ये इस अगर हम थ्री टाइम इस, इसका थ्री टाइम इसका थ्री टाइम इसके इक्वल होगा, यानी पाई आर स्क्वायर एच, इसको अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई करें तो हमें यही मिल जाएगा। तो हम सिंपल इसको याद करते हैं कि जो हमारा कोन का volume होता है वो होता है one by three pi r square h. आज की video में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाइएगा और video को लाइक जरूर करिएगा।